दोस्तों, आप सभी अपनी internet की speed से कभी संतुष्ट नहीं होते होंगे। आपको हमेशा ऐसा लगता होगा कि आपका प्लान बहुत अच्छा है, लेकिन आपकी डाउनलोड speed बहुत ही कम आ रही है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो internet कंपनीज है वो आपको क्या बताएंगे आपकी स्पीड्स के बारे में, और आपका क्या जानना जरूरी है आपकी internet की स्पीड्स के बारे में। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपकी internet सर्विस प्रोवाइडर जो कंपनीज हैं वो जो आपको speed बताती हैं वो बताती हैं हमेशा एमबीपीएस में, यानी कि मेगा बिट्स पर सेकंड में, उसमें छोटा बी होता है। और जो आपका सॉफ्टवेयर है, या वो चाहे टोरेंट का सॉफ्टवेयर हो, चाहे windows में आप डाउनलोड कर रहे हो, चाहे क्रोम में हो, चाहे वो कहीं पे भी हो, वहां जो आपको speed दिखाई देती है डाउनलोडिंग के टाइम पे वो होती है मेगा बाइट्स या किलो बाइट्स पर सेकंड में। और इन दोनों का जो आपस में रिलेशन है वो जान लेना बहुत ही जरूरी है, वरना आप कंफ्यूज होते रहेंगे कि मेरा जो प्लान है वो 16 एमबीपीएस का है, लेकिन जो डाउनलोड करता हूँ वो होता है सिर्फ 2 एमबीपीएस पे, तो ऐसा क्यों होता है? तो देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे स्पीड टेस्ट जो है उसका पेज खोल लिया है। वेबसाइट है एक स्पीड टेस्ट डॉट नेट। ये वो वेबसाइट है जहां से आप अपने internet की speed चेक कर सकते हैं। हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, देखिए बिगिन टेस्ट पे, और जैसे ही हमने क्लिक किया ये टेस्ट शुरू हो जाएगा और आप देखेंगे कि हमको क्या डाउनलोड और अपलोड speed मिल रही है और उनका क्या रिलेशन है आपस में। ये देखिए, डाउनलोड जो हमको मिल रहा है वो 10, 11, 14, 16, 17, 18, 19, 18, 19, ये देखिए ये करीब करीब आपको जो मिल रहा है वो अभी हमको 19.53, ये लेकिन देखिए आप इसके आगे लिखा है एमबीपीएस और ये छोटा बी है, यानी कि मेगा बिट्स पर सेकेंड है, जैसा कि आपको internet कंपनीज बताती हैं। जो अपलोड speed है वो देखिए यहाँ पे चल रही है, इसका जो है वो आपको क्या रिजल्ट आता है, करीब करीब 4 के आसपास आएगा। देखिए 4 हो गया है, जी हाँ। अपलोड जो मिला है वो मिला है 4.35 एमबीपीएस, और जो ये है ये भी एमबीपीएस है, यानी कि छोटा वाला बी, और छोटा एमबी का मतलब होता है मेगा बिट्स पर सेकेंड। तो दोस्तों, जैसे आपने देखा कि मुझे जो अभी स्पीड्स मिल रही थी वो मुझे करीब करीब साढ़े उन्नीस एमबीपीएस की speed मिल रही थी डाउनलोड की, और करीब साढ़े चार एमबीपीएस की थी अपलोड की speed. ये जो स्पीड्स थी वो मेगा बिट पर सेकेंड थी, ना कि मेगा बाइट्स। आपका जो कंप्यूटर है या जो आपका सॉफ्टवेयर, चाहे वो आईडीएम हो चाहे वो कुछ भी हो, वो नापता है बाइट्स पर सेकेंड में। अभी जो इसका अंतर है वो हो जाता है 8 से डिवाइड, क्योंकि एक मेगाबाइट जो है उसके अंदर 8 मेगाबिट होती हैं। तो अगर आपको जो speed है वो मिलती है 20 मेगाबिट्स पर सेकेंड की, तो आपको आपके कंप्यूटर पे दिखाई देगी 2.5 मेगाबाइट्स पर सेकेंड की, क्योंकि वो 8 से उसमें भाग लग गया है। लेकिन वो speed उतनी ही है जितनी आपको दिख रही है। ऐसा नहीं है कि 2.5 मेगाबाइट्स जो है वो कम है 20 मेगाबिट्स से, वो दोनों एकदम बराबर हैं। और आप मानिए कि आपके पास में 8 एमबीपीएस का एक प्लान है, आपको करीब करीब 7.5 से 8 के बीच में speed मिल जानी चाहिए आइडियल केस में।
आप जो डाउनलोड करते हैं तो वो आपको करीब करीब 900 से 1000 केबीपीएस की speed मिलनी चाहिए। यानी मान लीजिए कि आपकी एक अगर वन जीबी की फ़ाइल है, कोई मूवी है, आप उसको डाउनलोड करते हैं तो आपको वो मूवी करीब करीब एक हज़ार सेकंड्स में अवेलेबल हो जानी चाहिए डाउनलोडिंग करने के लिए। ये मत सोचिए कभी भी कि मेरा आठ एमबीपीएस का प्लान है तो वो मूवी अगर एक हज़ार एमबी की है तो वो मेरा तो 125 सेकंड के अंदर ही काम हो जाएगा। ऐसा नहीं होने वाला है। जो आपको speed मिलती है internet कंपनीज़ की तरफ़ से वो मिलती है मेगा बिट्स जो आपका कंप्यूटर बताता है वो बताता है मेगा बाइट्स या किलो बाइट्स। तो इस चीज़ में कभी कंफ्यूज मत होइए, कभी कंप्लेन मत कीजिए ये सोच के कि मेरे को तो speeds है वो बहुत ही कम मिल रही हैं या बहुत ही अजीब सी मुझे speed आ रही है, इतने कम क्यों आ रही है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपको speed उतनी ही मिल रही है जितनी आपको मिलनी चाहिए। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। कोई भी आपके मन में सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करना ना भूलिएगा। चैनल को Subscribe करके आप डेली एक नया टेक वीडियो प्राप्त कर सकते हैं। मैं कल वापस होऊँगा आपके साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।